अगर आपके भी गाड़ी का चालान कट गया है और आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपको प्रॉपर तरीके से बताएँगे कि आप ट्रैफिक का चालान ऑनलाइन कैसे भर सकते हैं, चाहे बाइक का हो, कार का हो या फिर अन्य कोई भी गाड़ी हो। किसी कारण से ट्रैफिक पुलिस के द्वारा आपका चालान कट गया है, लेकिन सेम टाइम पे पेमेंट आप लोग नहीं कर पाते होंगे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उस समय आपके पास रुपये अवेलेबल नहीं हो, तो ऐसे में ऑनलाइन घर बैठे कैसे चालान का पेमेंट करेंगे, आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस के साथ बताने वाला हूं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे हैं, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। यहाँ मैं ऑनलाइन से रिलेटेड अपडेट देते रहता हूँ, इसलिए इसे ज्वाइन जरूर करें। और किसी प्रकार का कन्फ्यूजन हो या फिर क्वेश्चन हो तो आप हमारे फेसबुक प्रोफाइल को फॉलो करके पूछ सकते हैं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो चालान का पेमेंट करने के लिए सबसे पहले तो आप लोग कोई एक ब्राउजर को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में लिखना है e challan Parivahan dot government dot in, लिख करके सर्च कर लेना है। अब आप लोग के सामने जो है परिवहन का फर्स्ट लिंक आ जाता है ई चालान का, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से आप लोग के सामने पेज ओपन हो जाता है लॉगिन का। तो यहाँ पे जो है ऊपर में आप लोग पे ऑनलाइन का एक ऑप्शन देख रहे होंगे, इसी पे आप लोग को क्लिक करना है। अब आप लोग के सामने चालान डिटेल्स का पेज ओपन हो जाता होगा। तो यहाँ पे आप लोग जो है स्टेटस को तीन प्रकार से एक्सेस कर सकते हैं। पहला, आप चालान नंबर के द्वारा चेक कर सकते हैं, व्हीकल नंबर क्या है उसके द्वारा भी चेक कर सकते हैं, एंड यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस के द्वारा भी आप स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका कितना का जो है चालान काटा गया है। तो चेक करने के लिए ये तीनों में से किसी एक में जो है टिक कर लेना है। तो हम यहाँ पे जो है चालान नंबर के द्वारा स्टेटस चेक करने वाले हैं, तो हम चालान वाले बॉक्स पे टिक कर लेते हैं। उसके बाद जब आप लोग का जो है चालान काटा गया होगा तो आपके नंबर पे जो है एक मैसेज आया होगा जिसमें आप लोग को चालान नंबर देखने को मिल जाता होगा। वही चालान नंबर को जो है यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे जो है कैप्चा जिस टाइप का है उसी तरह के कैप्चा को फिल कर लेना है एंड गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप लोग के मोबाइल नंबर पे जो है एक वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी सेंड किया गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेना है एंड उसके बाद सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने जो है स्टेटस निकल के आ जाता है, जिसमें आप देखेंगे कि गाड़ी किन के नाम से है, गाड़ी का नंबर क्या है, चालान संख्या क्या है यानी कि चालान नंबर क्या है, ये सब यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है चालान कितने का काटा गया है, कितना अमाउंट काटा गया है, वो अमाउंट भी यहाँ पे मेंशन रहता है। अगर आप लोग चालान को प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे प्रिंट वाले आइकन पे यानी कि सिंबल पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपका चालान जो काटा गया है किस कारण से काटा गया है, आप लोग सीट बेल्ट नहीं पहने थे, हेलमेट नहीं पहने थे, वो रीजन भी मेंशन रहता है। तो आप प्रिंट करके जो है चेक कर लेंगे कि किस लिए जो है आप लोग का चालान काटा गया है। अब यदि आप लोग पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो देख रहे हैं पे नाउ का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है जिसमें आप लोग को जो है पेमेंट आईडी देखने को मिल जाता है, कितना अमाउंट कटने वाला है वो अमाउंट यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। उसके बाद यहाँ पे पेमेंट गेटवे में जो है H D F को आप लोग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पे कंसेंट देना है, यानी कि एक्सेप्ट करना है। देन यहाँ पे जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से जो है आप लोग के सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाता होगा। तो यहाँ पे जो पे विथ देख रहे हैं, इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो है पेमेंट आप लोग किस प्रकार से करना चाहते हैं, यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं credit card, debit card, net banking, ये सब का जो है आप लोग को सर्विसेज मिल जाता है। ये सब के माध्यम से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप लोग यूपीआई के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो वो भी सर्विस यहाँ पे मिल जाता है। तो इस पर क्लिक करना है। अब आप लोग के सामने जो है बहुत सारा ऑप्शन आ जाता है, जिसके माध्यम से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जिससे भी पेमेंट करना है उस पर क्लिक करना है। और अगर आप लोग फ़ोन पे के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं तो फ़ोन पे पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे फ़ोन पे के यूपीआई नंबर को फिल कर लेना है। एंड यहाँ पे जो वेरीफाई वाला आइकन देख रहे हैं, ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करना है। जब आप लोग का जो है यूपीआई वेरीफाई हो जाता है तो कुछ इस प्रकार से जो है आप लोग का नाम यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है। अब आप लोग यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से जो है टाइमिंग चलने लगता है। तो आप अपने फ़ोन पे को ओपन करेंगे, वहाँ पे एक नोटिफिकेशन गया होगा पेमेंट करने के लिए, तो वहाँ पे सिर्फ पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है पे कर देना है। पेमेंट जैसे ही हो जाता है आप लोग कुछ समय तक यहाँ पे वेट करेंगे, यानी कि इंतजार करेंगे। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि challan payment has been received successfully, यानी कि आप लोग का जो है चालान का पेमेंट रिसीव कर लिया गया है। यहाँ पे सारा डिटेल्स जो है देखने को मिल जाता है, आप लोग का गाड़ी संख्या क्या है, गाड़ी नंबर क्या है, साथ में ट्रांजैक्शन आईडी क्या है, ये सब सारा डेटा यहाँ पे मेंटेन रहता है, यानी कि मेंशन रहता है। अब यदि आप लोग रिसिप्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो देख रहे हैं जनरेट प्रिंट योर रिसिप्ट, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस प्रकार से जो है आप लोग का रिसिप्ट जनरेट हो जाता है, जिसको आप लोग प्रिंट करके या फिर सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो आई होप आज की इस वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे जो है ट्रैफिक पुलिस के द्वारा जो चालान काटा गया है उसका ऑनलाइन पेमेंट किस प्रकार से किया जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।